हाई दोस्तो परदेशी फ्लाइट हीटूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है दोस्तो एक मुसीबत खत नहीं होती कि दूसरी मुसीबत सामने आकर खड़ी हो जाती है पिछले तीन महिने से इंडिया से सौधी रब जाने वाले PCC यानी पुलिस क्लेरेंस साटिफिकेट के ल आ सकते हैं लेकिन अब इंडिया से दुबई जाने वालों के लिए दोस्तो एक बड़ी मुसीबत आ चुकी है बहुत बड़ा बदलाओ कर दिया गया है दुबई हुकुमत की तरफ से क्या कुछ बदलाओ किया गया है और कि लोगों का वीजा नहीं मिल पाएगा और वो अबडेट आई है दुबई अथर्टी की तरफ से वहां की हुकुमत की तरफ से पूरी खबर दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ लेकिन उससे पहले दोस्तो आप सबसे छोटी सी रिक्वेस्ट अगर आप इसी तरह की उपी होगी जानकारी से लगातार जुड़े रहना चाहते हैं लगातार अपडेट रहना चाहते हैं तो अभी आप परदेशी फ्लाइट यीटूब चैनल को सबस्क्राइब कर लिजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं जिसे जब भी हमारी कोई लेटिस्ट वीडियो आए हैं नए आदेश हैं नए अपडेट हैं वो कहीं ना कहीं पर बहुत सारे भारतियों के लिए मुसीबत बनने जा रहा है नए अपडेट के अनुसार अगर आपके पासपोर्ट पर सिर्फ सिंगल नाम है यानि केवल एक नाम है तो अब आपको दुबई UAE का वीजा नहीं मि सलमान से पहले महमद नहीं है या सरनेम में कोई खान नहीं है या जो भी है आपका कोई डबल नाम नहीं है मालेजिए तो अब आपको वीजा इशू नहीं होगा आपको वीजा नहीं मिलेगा दुबई का आप दुबई ट्रिवल नहीं कर पाएंगे एक उधार देकर मैं अपने स्क्रीन पड़ एक पासपोर्ट देख रहे होंगे जिसमें given name में केवल सलमान दिया गया है इसमें सलमान से आगे ना तो अली लिखा हुआ है ना अहमद लिखा हुआ है ना तो सलमान से पहले महम्मद है यानि ये केवल एक नाम है और सरनेम में भी कुछ भी नहीं है तो यानि केवल ये सिंगल नाम माना जाएगा केवल एक नाम माना जाएगा ऐसे लोगों को दुबई का वीजा नहीं मिलेगा ये दुबई के लिए ट्रिवल नहीं कर पाएंगे तो आप सोच सकते हैं कितनी बड़ी ये मुसीबत होने जा रही है क्योंकि भारत में बहुत स होगे यहाँ पर सलमान लिखा हुआ है फिर इस पेस है फिर एहमद लिखा हुआ है यानि ये डबल नाम है इस पर वीजा मिल जाएगा इनको कोई दिकत कोई परिशानी नहीं होगी ठीक इसी तरह से दोस्तों यदि आपके पासपोर्ट पर गिवेन नेम आले कॉलम में केव भी डबल नाम हो जाएगा एक गिवेन नेम हो गया सलमान और सर नेम में हो गया अहमद यानि ये भी डबल नाम हो गया इनको भी दुबई का वीजा मिल जाएगा ये दुबई के लिए ट्रिवल कर जाएंगे इनको भी कोई दिकत कोई परिशानी नहीं होने वाली है तो पर इंडिया ने भी जारी कर दिया है जो बदलाव किया गया है नयनियम में UE authority के तरफ से आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं जो Indigo Alliance के तरफ से update दिया है जिसमें बताया गया है कि UE authority के instruction के अनुसार सिंगल नम वाले 21 नूंबर से travel नहीं कर पाएंगे विजिट वीजा या टूरिस्ट वीजा पर वो travel नहीं कर पाएंगे लेकिन यदि उनका residence वीजा है या employment वीजा है तो वो travel करेंगे उनके लिए कोई दिक्कत नहीं होगी चाहे उनका single नाम ही हो तो ये update दिया गया है UAE की तरफ से, दुबई की तरफ से तो देखते दोस्तों आने वाले दिनों में इसमें क्या कुछ बदला होता भी है या नहीं होता है जैसे दोस्तों इस पर कोई update आएगी वो आप तक पहुँचाए जाएगी इसके लिए परदेशी फ्लाइट YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर ले मिलेंगे दोस्तों नेक्स वीडियो में तब तक आप अपना ख्याल लखें खुश रहें गुडबाए